हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, IRCTC का शेयर अपने बावन वीक के हाई से लगभग 50 परसेंट करेक्ट हो चुका है। हालांकि लोअर लेवल से कुछ स्ट्रेंथ देखने को शेयर में मिल रही है। तो फ्रेंड्स, क्या इतनी स्टीप करेक्शन के बाद में अब माल भरने का ये सही मौका है? इस स्टॉक का FUTURE OUTLOOK क्या बन रहा है, इस बारे में डिटेल में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, स्टॉक लगभग 50% के आसपास करेक्ट हो चुका है। बारह सौ साठ रुपये के आसपास जो है पोस्ट स्प्लिट लेवल की हम बात कर रहे हैं, लगभग चौंसठ सौ रुपये के आसपास का इसने हाई बनाया था स्प्लिट से पहले, वहाँ से वन एस टू फाइव में स्प्लिट हुआ था। तो पोस्ट स्प्लिट लेवल की अगर बात करें तो बारह सौ साठ रुपये के आसपास का हाई जो है स्टॉक ने बनाया और वहाँ से जो है वन वे करेक्शन देखने को मिली है। छः सौ बावन रुपये के जो है क्लोजिंग है फ्राइडे की। तो फ्रेंड्स, क्या जो है जो लोग ऊपर के लेवल पर फंसे हुए हैं वो अब स्टॉक को एवरेजिंग करें, क्या ये सही मौका है? और स्टॉक में कुछ स्ट्रेंथ भी नीचे के लेवल से देखने को मिली है। इसके अलावा क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी जो हैं फ्रेंड्स आने वाले हैं, तो ऐसे में क्या स्ट्रैटेजी IRCTC में आपकी होनी चाहिए? फ्रेंड्स, कोविड का जो थ्रेट है वो ऑलमोस्ट जो है अब कंप्लीट हो चुका है। अभी भी कोविड की वेव्स आ रही हैं, कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, पर फिर भी जो लाइफ है वो ऑलमोस्ट नॉर्मल चल रही है। और रेलवेज़ जो है ऑलमोस्ट जो है प्री कोविड लेवल पे ट्रेन सब चलने लगी हैं। स्टॉक ने, कंपनी ने क्वार्टर थ्री में काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स दिए थे फ्रेंड्स। और अगर हम मैं ये मान के चलूँ कि कोविड की कोई बहुत बड़ी वेव नहीं आएगी जिसमें कोई मेजर रिस्ट्रिक्शंस लगे और नॉर्मलाइज लेवल अगर आते हैं तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जो है कंपनी लगभग ग्यारह सौ से बारह सौ करोड़ और एफ वाई ट्वेंटी फोर में बारह सौ से पंद्रह सौ करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट की बात मैं कर रहा हूँ, कर सकती है। छः सौ इक्यावन रुपये पे बावन हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल है कंपनी की और यहाँ से स्टॉक पैंतीस छत्तीस की अर्निंग पे ट्रेड कर रहा है एफ वाई ट्वेंटी फोर की। यहाँ से वैल्यूएशंस फ्रेंड्स अब काफ़ी अट्रैक्टिव जो है IRCTC के हो गए हैं, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। पर यहाँ पर कुछ चैलेंजेस भी कंपनी के साथ हैं, उसके बारे में भी हमने इस वीडियो में बात करी है। सबसे पहले IRCTC के स्ट्रेंथ क्या है उस बारे में बात करते हैं। फ्रेंड्स, monopoly बिजनेस है, ये एक स्ट्रेंथ भी है और उसकी वीकनेस भी है। फिलहाल जो है रेलवे के टिकटिंग राइट और कैटरिंग राइट इसके पास एक्सक्लूसिवली IRCTC के पास है। रेलवे, रेलवे की ही सब्सिडी कंपनी है ये। इसके अलावा जो है जो हाई स्पीड ट्रेन्स हैं उसका, उसको जो है ये चलाती है। रेलवे के जो है एक्सक्लूसिव कैटरिंग के साथ में जो है रे, रेल नीर का बिजनेस ये कंपनी करती है। उसके अलावा टूरिज्म का भी बिजनेस कंपनी का है। मेजॉरिटी ऑफ रेवेन्यू, इसका काफ़ी बड़ा पार्ट रेवेन्यू का टिकटिंग बिजनेस से आता है, जिसके ये एक्सक्लूसिव राइट इनके पास है। चार वर्टिकल में, मेजरली तीन वर्टिकल में कंपनी काम करती है, टिकटिंग, कैटरिंग और रेल नीर। तीनों ही बिजनेस में हाई ग्रोथ है।
बॉटल बंद पानी का आप समझ सकते हो क्या डिमांड है और किस तरह से, जिस तरह से लोग जो हैं फिनिकी हो गए हैं आजकल इन सब चीज़ों को लेके, तो किस तरह की डिमांड जो है यहाँ पे देखने को मिल रही है बॉटल्ड वाटर की। और रेल नीर एक्सक्लूसिवली जो है प्रोवाइड किया जाता है ट्रेन्स में, तो ये इस बिज़नेस से काफ़ी बड़ा सेगमेंट है। कैटरिंग का बिजनेस में बड़ी अच्छी ग्रोथ है, काफ़ी ट्रेन्स में कैटरिंग सर्विसेज स्टार्ट की जा रही है आज के डेट में, और उस तरह की लग्जरी ट्रेन चल रही है जिनमें कैटरिंग सर्विसेज है। और तीसरा टिकटिंग का बिजनेस है फ्रेंड्स। ऑलमोस्ट आप समझ लीजिए कि धीरे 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 पूरा जो रेलवे का रिजर्वेशन सिस्टम है वो 90 95 99 परसेंट तक जो है आने वाले टाइम में ऑनलाइन पे आ जाएगा, जिस तरह से लोग ऑनलाइन बढ़ रहा है और ऑफलाइन सिस्टम खत्म हो रहा है। एसेट लाइट मॉडल है, बावन तिरपन परसेंट के नेट मार्जिन पे कंपनी ऑपरेट करती है। इससे ज़्यादा जो है कोई क्या देखेगा किसी कंपनी के फंडामेंटल्स में और एसेट लाइट में। कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन जो है बहुत ज़बरदस्त है, नेट मार्जिन बहुत ज़बरदस्त है। दिसंबर क्वार्टर में भी 540 करोड़ के रेवेन्यू पे कंपनी ने 209 करोड़ का नेट प्रॉफिट किया था। मैं पैट की बात कर रहा हूँ, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, यानी कि 40 परसेंट के आसपास जो है नेट मार्जिन है, बावन तिरपन परसेंट के आसपास का ऑपरेटिंग मार्जिन है। तो ग्रोथ यहाँ पर बहुत बढ़िया है, मार्जिन बहुत ज़बरदस्त हैं, बिजनेस मोनोपोलिस्टिक है, पर उसके बाद भी कुछ चैलेंजेस हैं। ये monopoly business है क्योंकि अभी जो है रेलवे ने एक्सक्लूसिव राइट इनको दिए हैं। जिस तरह से प्राइवेटाइजेशन थीम आगे बढ़ रही है, हालांकि ये कंपनी भी पूरी तरह से प्राइवेट प्लेयर्स की तरह काम करती है, पर फ्रेंड्स यहाँ पर मार्केट को थ्रेट है काफ़ी बड़ा कि कैटरिंग के बिजनेसेस में या जिस बिजनेस में ये है कहीं और जो है अगर प्राइवेट प्लेयर्स की एंट्री अलाउड कर दी गई तो इस कंपनी के फंडामेंटल्स पूरी तरह से डिटोरिएट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो उसकी स्ट्रेंथ है वो एक सबसे बड़ी वीकनेस है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ कभी भी चेंज हो सकती हैं, जो एक दूसरा सबसे बड़ा थ्रेट है। जो लास्ट टाइम फ़ी, जो ऑनलाइन टिकटिंग पे फ़ी आती है उसको 50% बोला था कि जो है रेलवे शेयर करने वाली है, रेलवे जो है उसमें 50% जो है हिस्सा लेगी। वो उसके बाद देखा आपने स्टॉक में किस तरह की करेक्शन आई थी। सेम डे वो जो है जो रूल है वो वापस ले लिया गया था, उसके बाद भी करेक्शन जो है थमने का नाम नहीं ले रही थी। फ्रेंड्स उसके बाद जो सेंटीमेंट खराब हुआ है उसकी वजह से IRCTC के शेयर में कभी स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिली इस न्यूज़ के बाद में, क्योंकि यहाँ कहीं ना कहीं मार्केट को डर हो गया है कि अपनी इनकम बढ़ाने के लिए IRCTC में से कुछ भी इस तरह की रूलिंग आने वाले टाइम में आ सकती है जो सीधा सीधा कंपनी के अर्निंग्स को जो है इम्पैक्ट करेगी। तो जो उसकी स्ट्रेंथ है वही कहीं ना कहीं इसकी वीकनेस बन गई है, जिसकी वजह से लोगों में डर का माहौल है। तो फ्रेंड्स अब बात आती है कि FUTURE OUTLOOK क्या है, क्या इस समय खरीदना चाहिए। फ्रेंड्स अगर नॉर्मल कोर्स की बात करूं और गवर्नमेंट पॉलिसीज़ में कोई बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलता है तो ये स्टॉक लिटरली बहुत बढ़िया है। तीनों बिजनेस, कैटरिंग का, रेल नीर का और टिकटिंग का 15-20 परसेंट की 15 परसेंट की सी ए जी आर से अगले चार पाँच छः सात साल की विजिबल ग्रोथ दिखाता है। ये कंपनी अपने पाँच साल में अर्निंग को और प्रॉफिट को डबल करने का पोटेंशियल रखती है। अगर आज इसका प्रॉफिट हज़ार करोड़ के आसपास है तो ये दो हज़ार करोड़ का प्रॉफिट अगले चार से पाँच साल में क्लॉक कर सकती है और वहाँ उसके हिसाब से देखें तो वैल्यूएशन भी बहुत सस्ते लगते हैं। तो अनडाउटेडली वो पोटेंशियल इस कंपनी में है, पर यहाँ गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का थ्रेट थोड़ा सा जो है और जो जिस तरह से पिछली बार न्यूज़ आई थी तो वो रिस्क इसमें हमेशा रहेगा। तो उस रिस्क को फ्रेंड्स ध्यान में रख के, अब उस रिस्क को आपने ध्यान में रखने का मतलब यही है कि आप अपनी पोजीशन उतनी ही बनाएं जितना रिस्क आप बियर कर सकें। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास आपका एक लाख का पोर्टफोलियो है तो आप तीन चार परसेंट ही इस तरह के शेयर्स रखें, यानी कि अगर आपका पोर्टफोलियो लाख रुपए का है तो आप पाँच एक हज़ार रुपये के ऐसे शेयर रखें। अगर आपका पोर्टफोलियो एक करोड़ का है तो तीन चार लाख रुपए के रखें। यानी कि अगर कल को इस तरह की कुछ बैड न्यूज़ आती है, पॉलिसीज चेंज आते हैं, तो आप उस लॉस को बियर करने का जो है पोटेंशियल अपने पास रखें, एपेटाइट रखें। तो उस माइंडसेट के साथ आप इस शेयर में एवरेजिंग कर सकते हैं, फ्रेश खरीदारी कर सकते हैं। फ्यूचर बहुत ब्राइट है, अनडाउटेडली इसमें कोई दो राय नहीं है, पर थोड़ा सा थ्रेट गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को लेकर है। क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी थोड़ा सा जो है कोविड की फर्स्ट वेव के कारण जो है इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है, बट एल्स अच्छे आने की उम्मीद है। और friends quarter one F Y twenty three से रिजल्ट्स बहुत अच्छे आने की एक्सपेक्टेशंस है। बिजनेस बहुत ग्रोइंग पोटेंशियल है, बिजनेस के अंदर हर तरह से ये शेयर बहुत अच्छा है, बस थोड़ा सा गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को लेकर जो थ्रेट है वो हमेशा बना रहेगा। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने YouTube channel is my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.